किसी ने पूछा है कि क्या कोई व्यक्ति अगर वह शराब के नशे में है और वह नशा उसके अज्ञान के विरुद्ध हो, यानी जब वो नशा किया है तो उसको ज्ञान नहीं है कि मैं नशा किया हूँ और वह किसी व्यक्ति की हत्या कर देता है अनजाने में ही, तो क्या उसको सज़ा होगी या नहीं? प्रश्न का मैं जवाब देने वाला हूँ। IPC ki dhara 85 में, यानी इंडियन पैनल कोड की धारा 85 में यह स्पष्ट प्रावधान किया गया है। यानी आप सभी जानते हैं कि धारा 76 से लेकर 106 तक सामान्य अपवाद में है। इस अपवाद के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति अपना बचाव करता है तो उसको ही साबित करना पड़ता है कि ये मैंने कार्य नहीं किया है। IPC ki dhara 85 यह स्पष्ट वर्णन करती है कि कोई बात अपराध नहीं है, जो व्यक्ति कर रहा है उसको इस बात का ज्ञान नहीं है कि जो मैं कर रहा हूँ वो प्रकृति क्या है उसकी, उसका परिणाम क्या होगा, यानी उसका विधि विरुद्ध क्या सजा है। इस सभी बातों से जब वह अनजान रहता है तभी ही उसका बचाव ले सकता है। अगर कोई व्यक्ति IPC ki dhara 85 का बचाव करता है तो उसे मुख्य रूप से दो बातें साबित करनी होती है न्यायालय में। ऐसा नहीं है कि आप किसी की हत्या कर दे और ये कहें कि मैंने जानबूझकर नहीं किया, नशे में कर दिया। इसका बचाव करने के लिए दो पॉइंट का होना सबसे महत्वपूर्ण है, तभी आपको इस धारा का लाभ मिल पाएगा। जो सबसे पहला है, कार्य की प्रकृति करते वक्त जो कार्य वो कर रहा है उसे समझने में वो असमर्थ हो, यानी जो वो व्यक्ति कर रहा है किसी के हत्या या किसी को मारपीट, उस कार्य की प्रकृति को समझने में वो असमर्थ हो, यानी वो नहीं जानता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और इसका क्या इफेक्ट है, यानी क्या इसका परिणाम होगा। जो सेकेंड पॉइंट है ये सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी के द्वारा इस धारा का बचाव मिल पाता है। यानी ये साबित करना होगा कि जो आप नशा किए हैं वो नशा किसी व्यक्ति के द्वारा ज़बरदस्ती, छलपूर्वक, कपटपूर्वक या आपको इस प्रकार से पिला दिया गया है किसी अन्य वस्तु में मिलाकर जो आप नहीं जानते हैं, तब जाकर इस धारा यानी ये अपवाद का आपको लाभ मिल पाएगा। यानी एक तरह से कहा जाए तो इसका बचाव भी है और इसका दुष्परिणाम भी है, क्योंकि IPC ki dhara अपवाद में आती है, इसलिए इस धारा का बचाव करने के लिए आपको ये दो पॉइंट साबित करना होगा।